तिरुपुरा के बॉर्डर में ये लोग जी तो जी पूरे 260 वे दिन में में 20 वे स्टेट तिरुपुरा में इंट्र हो चुका हूं भाई वैलकम टू तिरुपुरा तो ऐसा कुछ है तिरुपुरा का ये चुराई बारी है तो आज भी पैकिंग बैकिंग हो गी और प्रस्थ अब मुझे तो ये वह सर थे इनके साथ बैठे थे खायती है तो मिलते हैं आपको दुबारा तो ऐसा कुछ था सर के साथ बैठे थे तो चलेंगे अपनी पैकिंग डन है तो मुसम कुछ खराब है यार थोड़ा सा लेकिन फटा-फट यहां से निकलना पड़ेगा करीम तो ऐसा कुछ था ठीक है साथ तो जी निकल पड़ा हूं वहां से अभी बजार क्रोस करके जा रहा हूं कर लिए आप सीधा हाइवे में आने वाला हूं और एक डेड़ किलोमेटर के बाद नैशनल हाइवे त्रिपुरा का असाम और त्रिपुता का इसला हाइवे तो चाचा देख तो यह रेलवे ट्रैक है यहां से निकलेंगे तो जी बुन्दा बांदी हो रही है फटा फट से रुखने के जगा डूंडते है और नाश्ता बाश्ता करते भूग लगी है तो यह आज भी क्या रहत है रुख जा यार बारिश बारिश काफी तेज आ रही है रुख सकता था मैं लेकिन प्राब्लम सिर्प है कि अगर एक पता नहीं कब घंजीड होगा भाई तो इसलिए एक दिन से ज्यादा या दो दिन से ज्यादा में रुखनी सकता क्योंकि अपना नहां दोना फ्रेश हो गया कपड़े बपड़े सब कुछ दूल गया जा रुखने क्या मतलब है यहां आरी है साइकिल मैंने वहा नीचे पार कि अध्यादा वास्ता हो गया तो यह वह बहुत बहुत शुक्रिया तो इन्होंने नाश्ता करवा दिया मुझे यार पलाओ गयरा क्या नाम है अपका उधी तरह है अजी तरह है तो आप निकलते हैं तो काफी अच्छे लोगे यार तो आसाम में पढ़ता है वैसे लेकिन सारे बंगाली है आपे तो चलें जी तो जी अगर तला हो गया 233 किलोमेटर नैशनल हाइवे में आ चुका हूं चलो जी बुंदा बांदी तो होई रिशावर तो पड़ी रहा है देखते हैं तो जी तो जी सुबह निकला था साड़े 9 बजे अभी टाइम उचुके साड़े बारा बजे पहली रेस्ट ले रहा हूं यह साइकल अपने लगाई यह कोई स्कूल या कोई आंगनवाडिया से कुछ है नुपून आसाम फांडेशन आप लिट्रेसियन कुछ तो है स्कूल हो गया तो पैसंटर शाट तो मिलनी रहा ह पास्ते में साइकी लगा है साइड में तो यह थोड़ा रेस्ट करते हैं तो जी टाइम हो चुके दो और वहां से थोड़ा आगया हूं 10 किलो मेटर तो लंच बंच कर लिया जाए तो लंच में क्या बना पूछते हैं राइस बाइस लें हैं सब कुछ दुकाने यह क्या खा लुटे में दो यह दाल चाहिए लुटे लंच करके निकल चुका हूं आदा घंटा होगया तकरीबन तो साइड दीन का टाय में और पूरा बादल बादल चाह चुके हैं बारिश आने का सभावना है और मैं टी गार्डन से गुजर रहा हूं खूबसूरत टी गार्डन से और पूरा देखो बादल का मौसम तो ऐसा कुछ है और दस किलूमीटर के बाद आसाम और तिरुपूरा का बोडर आने बाद है चुराबारी इसकर के बोडर का नाम है जैसे पोस्ता हूं तो आपको दिखाता हूं बाद कि तो भाई क्या जब अदा स्कूर तूरती देखो टी गार्डन यह देखो टी गार्डन देखा वाव क्या ब्यूटिफुल नहीं जारा है भाई बीच में घास के मैदान गाई चर रही है साइड में टी गार्डन यह देखो असाम और तिरुपूरा के बॉर्टर में यह लोग जी तो जी पूरे 260 वे दिज में मैं 20 वे स्टेट तिरुपूरा में इंट्र हो चुका हूं भाई वैलकम टू तिरुपूरा तो ऐसा कुछे तिरुपूरा का यह चुलाईब आ रही है एक गाउं में या डिस्टी के पता नहीं तो चलो जी इंट्र हो चुका हूं शाम के जाहिं काउं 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 कि वेलकम टू तिरुपूरा लिखा हुआ है और देखो धर्मनगर 15 किलोमेटर थैंक यू विजट अगें अगर ताला 179 वा साम का बॉडर था आगे यह तिरुपूरा का चुपारम में इंट्र होई चुका हूं मैं यह देख सकते हूं कि यूँब फिरुपूरा पुलीजआ देखा अब होगही जिए फाइनलेशईलि अब हो गया फाइनली इंटर अपना तिरपुरा में यह है बई पलीस थाना चुराय बारी गाड़ी बाड़ी सब लगी भी है देखो कि फाइनली धर्मपूर के आसपास पहुचा हूं और इंडियन ओइल का पंप था तो यहां पर केम्पिंग कर लिए आज अपनी और फोन चार्ड लगा लिए तो ऐसा कुछ था आज का सफर भी मिलते हैं आपको नेक्स ब्लॉग में बाए बाए